क्वेश्चन नंबर 57 एक ऐसा क्वेश्चन है जो मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट डाउट पूछते हैं, उन्हें समझ में नहीं आता क्या पूछा गया है। ध्यान से देखिएगा, बड़े आराम से पेशेंस के साथ हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Real image of object is formed at a distance 20 centimetre from a lens. कौन सा लेंस रियल इमेज फॉर्म करता है? कन्वेक्स लेंस फॉर्म करता है। इसकी वजह से जो इमेज फॉर्म हो रही है, जो इमेज फॉर्म हो रही है, image due to this lens, this is at 20 centimetre. किसी को समस्या कहां से आ रही है रे, हमें इससे कोई मतलब नहीं। इमेज कहां बन रही है? 20 सेंटीमीटर रियल इमेज बन रही है। On putting another lens in contact with it, एक लेंस और, image is shifted 10 centimetre toward the combination. एक लेंस और पुट कर दिया, कौन सा लेंस पुट किया है ये नहीं कहा गया, कन्वेक्स भी हो सकता है, कनकेव भी हो सकता है, बट अगर आप ऑप्शन देखें सारी की सारी पावर पॉजिटिव है, तो लेंस कैसा होना चाहिए? कन्वेक्स लेंस होना चाहिए। ये लेंस 2 है। तब जब ये पुट कर दिया गया तो रेज किधर बेंड हो गई बच्चों? रेज हो गई 10 सेंटीमीटर टुवर्ड। अब आप देख सकते हैं इसने कन्वर्ज कर दिया बीम को, कन्वर्ज किया तो लेंस कैसा था? कन्वेक्स। यहां से भी हमें पता चलता है। अब आप अगर आप ध्यान से देखें, लेंस 1 की इमेज दूसरे के लिए ऑब्जेक्ट का काम करती है और ये हो गई इसकी लेंस 2 की इमेज। तो ध्यान से देखना है बेटा, ये 10 सेंटीमीटर इधर आया है तो v कितना होगा? समझिए बेटा, u2 कितना है? प्लस 20, वर्चुअल इमेज है क्योंकि रेज कहीं इधर से आ रही होंगी, रेज कहीं इधर से आ रही होंगी बेटा, तो ये वाली जो डायरेक्शन है दिस इज पॉजिटिव, तो u2 क्या है? सेकेंड लेंस के लिए u क्या है? प्लस 20। V2 कितना है बच्चों? प्लस 10 सेंटीमीटर, क्योंकि ये 20 था, ये 20, ये टोटल 20 था, ये 10 है, तो ये कितना बचा होगा? 10। ये वाला जो इनके बीच का गैप है ये इग्नोर करना है क्योंकि इन कॉन्टेक्ट, इन कॉन्टेक्ट यूज किया गया है, मैं इसको बिल्कुल साथ में नहीं रख सकता था, थोड़ा सा गैप मैंने ड्रॉ किया, आप इसे कम भी कर सकते हैं, समझे? अब आपको समझ में आ गया क्या करना है बच्चों। 1 by V minus 1 by U equal to 1 by F, तो ये कितना हो गया? 1 बाई 20। ये हो गई फोकल लेंथ और ये पावर है। पावर, ये फोकल लेंथ किस में आएगी बेटा? सेंटीमीटर में। जब हम पावर लिखेंगे तो 100 बाई 20 कर देंगे तो क्या आ जाएगा बच्चों? प्लस 5 डायोप्टर, क्योंकि फोकल लेंथ हमें किसमें चाहिए होती है? मीटर में, जब पावर डायोप्टर में लिखते हैं। तो ये था बेटा क्वेश्चन नंबर 57 का सॉल्यूशन। आई होप आपको समझ में आया हो। तो मैं आपको कहूंगा बच्चों, वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें।